नमस्कार बढ़ाओं जितने भी मुझे प्यार करने वाले लोग हैं और जितने का मेरी जनता ही है जो मुझे प्यार करती है अब दिल से प्याराओं आप सब को क्या आप मुझे इतना प्यार देते हैं पुरी दुनिया मेरे खिलाफ क्यों न हो जाए और दुनिया नहीं हो सकते मेरे खिलाफ मुझे लगता है कि सुसांद सिंह राजपूत दूसरा बनाने जा रहा है वजपुरी इंडेस्ट्री जितनी शपोर्ट हिंदी इंडेस्ट्री से सुसांद सिंह राजपूत को मिला था वही भरभर के प्यार मुझे पुरी इंडेस्ट्री देने की कोसिस में लग गई है अच्छी बात लेकिन मैं उतना कमजोर हो नहीं, तो कि मेरे पास आप सब की महबत है, आज कल मेरा नाम करोना पोजेटिव की तरह हो गया, अगर करोगलती से कोई नाम मेरा ले भी लिया, तो पता नहीं, लोगों को प्रब्लम क्या हो जाती है, लोग इंटर्व्यू छोड़के भाग जाते हैं, कुछ लोग नाम लेते ही उनको भी इतनी मिर्ची लगने लगती है, बट कोई नहीं है, ठीक है, मैं सवसांत से राजपूत, कि गाउं से हो जरूर, उस बिहार से हो जरूर, उस पटना से जरूर हो, चपरा से हो, एक बिहारी हो, बट मैं कमजोर हैं नहीं, क्योंकि आज पूरी हि अदुष्टान की जनता जो लोग मुझे महबत करते हैं, उनकी महबत में हो मैं, इन वजबुरी इंडिस्टी के लोगों, लोग मेरे बारे में क्या सोचते हैं, नहीं सोचते हैं, मुझे फरक इसलिए नहीं पड़ता, क्योंकि ये मेरे बारे में सोचते ही नहीं, और अच् क्या बढ़िये हम सब के लिए दुआय करते हैं ऐसा नहीं है लेकि मैं देख रहा हूँ कि मैं जब से इंडेस्टी में आया हूँ कर ली उसलिए चुबता हूँ मैं गरीबों को शेवा में रहता हूँ हमेशा इसलिए चुबता हूँ लोगों को गोद लेता हूँ इसलिए चुबता हूँ आखिर कारण क्या है ऐसा तो मैं आपको चुबाइने के लिए कोई कामी नहीं करता जिससे आपको तकलिफ हो बट नाम आता एक दम korona positive हो जाता हूं लेकि आपको पता नहीं पुरे हिंदुस्तान के लिए वैक्सीन हो मैं और आप सब के लिए तो ज्यादा वैक्सीन हो मैं आप सब को क्या बोलो मैं जो भी मेरे बारे में बोलता है अला की बोलता है मैंने कि सारी क्या कर दिया है आप सब को वो गॉड बट कोई नहीं आप मुझे सुसान सिंग राजबूत की तरफ लेकर जाईए आप को सिस करिए कि हम भी कुछ कर जाएं बट ऐसा करूँगा नहीं मैं हेलो पैसे से अगर इस्टाटम मिलती होती है पैसे से समान खरिच सकते हैं आप सम्मान नहीं आपके पास पैसे बहुत होंगे आप सब के पास पैसे बहुत हैं इस वर करें और बढ़ जाए बट आप पैसे से समान खरिच सकते हैं सम्मान नहीं और स्टाटम नहीं आप जिसको बढ़ाना चाहते हैं जहां बढ़ाना चाहते हैं बढ़ा कर देखिये मैं भी आपके सामने ही हो और आप सबके सामने हो मुझे फरक इसल्य नहीं पड़ेगा कि हमारी इंडिश्टी기는 बढ़ी हो गी और हमें खुशी होगी क्योंकि मरी इंडिस्टि में। सारी भजपुरी इंडिस्टि मिलकर एक को दबाना चाहती है। और वो है जे दबने का नाम ही नहीं लेता है। क्योंकि उसके पास मेरे जीवन में किसी का युगदान नहीं है, शह्योग है। अगर युगदान है तो मेरे जीवन में शुरिफ मेरे जनता का है उसके दम पे मैं हमेशा कड़ा रहता हूँ और उनके दम पे ही कुछ बोलने की दाकत भी रखता हूँ कि सारी लाल्यादों के लिए पुरे बिहार बंद हो जाता है ये लोगों का सम्मान ही तो है तो जो कड़ोरों के दिल में घूम रहा है जो और वो 70-80 कड़ोरों जनता के दिल में बशा हुआ है जिसके लिए बिहार बंद हो जाता है उसके लिए आपकी परतिग्रिया कुछ ज़्यादा खास नहीं है आपकी एहमियत मेरे जीवन में नहीं है आप लोग जो सोच रहें न कुछ लोग आप इतना इंपोर्टेट नहीं हो मेरे लिए तो प्लीज अभी ब्यानबाजी बंद कर दो आप लोग आप करके दिखाओ मुझे कोई प्रवाह नहीं होगा आप अपनी जुबान से बोलके ऐसा क्या दिखाना चाहते हो मैं गरीब का भेटा हूँ यार ठीक है मुझे कोई दिकत नहीं है मैं स्टागल करके आया हूँ मैं लिटी बेचा हूँ मैं दूद बेचा हूँ इसलिए गरीबों के दर्द में रहता हूँ इसलिए उनकी तकलीफों में रहता हूँ हाँ मेरी पॉब्लिक सिटी पॉब्लिक बढ़ रही है तो इसमें मेरी क्या गलती है मैं अपना अच्छा काम करने की कोशिस कर रहा हूँ अच्छा गाना गाता हूँ तो प्रबलम होती है जादा गाना गाता हूं तो प्रबलम होती है, अच्छी सिनेमा कर देता हूं तो प्रबलम होती है, संघर्ष में मेरी कोई उपलगदी नहीं थी, लेकि उसके बाद कोई हिट सिनेमा बन जाती तो सायद मुझे भी अच्छा लगता है, कि संघर्ष के बाद अगर कोई सुपर म भी बन जाती ना तो मुझे बड़ी खुशी होती कि हाँ यार खेसारी के बाद ये करके दिखाया तो जुबानिया लड़ाई बन करिए काम करिए न थ्वड़ा सा फोकस कर दीजे काम पे मुझे लगता है जो काम पे फोकस करेंगे तो जादा आज कल हर आदमी के तो प्लीज आप सब मेरे बड़े सम्मानित लोग हैं मेरे बड़े भाई की तरह हैं किसी एक छोटे से बच्चे को किसी गरीब के बेटे को आप पूरी इंडेस्टी इतना मत सता दो कि आदमी आत्मात्या कर लें जीस तरह सुसांसी राजबुल के साथ हिंदी के लोगों न मेरे से रोक सकता हूँ, उनको मैं पसंद हो, उनके दिल पर राज करता हूँ क्योंकि मैं उनके गोद में बैड़ता हूँ, पैसे से श्टाडंब कमाने का सौक मुझे नहीं है, मैं मेहनत करके अपना जीवन चलाता हूँ, 22 घंट अ काम करता हूँ, क्या आप लोग नहीं आ जानते हैं क्या यह पूरी इंडेश्टी नहीं जानती है क्या मुझे मैच करने के लिए ना साथ जनम लेना पड़ेगा कुछ लोगों को चाहिए अपने आपको कुछ भी बोलते हो मुझे मैच करके दिखाऊ ना अज तकलीफ हुई मुझे इस बात से में मैं गुसा हम गुण तो यह बहुती बड़े आपना काम करो ना बढ़ा बनके दिखाऊ ना काम से बनके दिखाऊ क्यों मेरे पीछे पड़े हो यार सब के सब? आतमात्या कराना चाहते हो, क्या मुझस से सब? सारी एक आदमी सपोर्ट में खे सारी के खड़ा नहीं होता है。 और चाहे मेरी गाना हो, चाहे मेरी मूभी और कोई बोलता तक नहीं है, क्यों? मत बोलो, मुझे तुम से नहीं चाहिए, यह भीक में नहीं चाहिए मुझे, यह उमीद में लगाके, पुरी इंडेस्टि से लगाके नहीं बेटा हूँ, मुझे पुरी इंडेस्टि अगर दरकिनार कर दे, छोड़ दे, तो मैं जनता के चंदे के पैसा से अपने आप को प्यार करता हूँ, सबके प्यार करता हूँ, सबके लिए मैंने किया है, जो बोल दे कि मैंने नहीं किया है, तो बता दे मुझे, सबके लिए मैंने जितना सोचना था, सोचा है, तो कम से कम प्यार ही तो चाहता हूँ, आप सबकी प्लीज मुभबत करिये मुझसे, मैं उतना ब बड़ी हो जाईए company जो भाई एक्टर हैं उनको और सश्क्राइब करो कि मेरे से ज्यादा व्यवर लायें जो जो अक्टरे से उनको बहुत प्यार दो यार मैं सबसे रिक्ष्ट करता हूं सब लोग प्यार करो सब को पियार करो सब को हक है हम कलाकारों का अस्तित्व आप सबसे है मेरे जीवन में योगदान अगर है तो सबसे ज्यादा योगदान है तो मेरे जनता का है मेरे भगवान का है क्योंकि पैसे से मूर्ती बन सकते हैं पैसे से मंदिर बनता है सर पैसे से मेरे पूरी इंडिस्ट्री को बता रहा हूं पैसे से ना मंदिर बनता है लेकि भगवान सरधा और लगन से आते हैं आपके पास तो सरधा करिए ना तपस्या करिए पैसे के आंकार को हटा दीजिए अच्छे अच्छे लोगों को डूबते हुए देखा हूँ तो सब लोग को मैं बोलता हूँ यार पुरी इंडेस्ट्री से हाथ जोड़ रहा हूँ यार मेरे मेरे पीछे मत पड़ो मैं जंता का गोद में बैठा हुआ हूँ पड़ोगे तुम लोग खुदी खतम हो जाओ यार क्योंकि भगवान के गोद में अगर कोई भक्त बैठा हो और उसको छेड़ने का मतलब जबनी महुत को क्या बोलते हैं यार महुत को आवाज देना रिक्वेस्ट करता हूँ यार दूसरा सुसांत मत बनाओ मुझे सारे के सारे एक दम पीछे ही पड़ गए हैं मैं क्या करूं कहा जाओ छोड़ दो इंडिस्ट्री घर चला जाओ चा अगर मैंने किसी का दिल दुखाया होगा तो शौरी माफ करना मेरा दुखाना मतलब नहीं था बट जिस हिसाब से मेरे पीछे साजी से चल रही है लोग मेरा नाम तक लेने से बाप रिबार करोना पोजिटिव हूँ मैं अरी यार मैं पुरी जनता के लिए भैक्सिंग किसी के बारे मैंने मैं गलत बोल दिया हो तो लब यू आल